राधे राधे, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक और सेहतमंद होंगे। आज मैं आपके लिए एक और एक सिंपल सी recipe लाई हूँ जो झटपट ही बन जाता है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। और कम मसालों में से हम बनाएँगे आलू और शिमला मिर्च की सूखी सब्ज़ी। तो चलते हैं recipe की तरफ। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई गरम कर ली है। तो अब रिफाइंड ऑयल इसके अंदर डाल देती हूँ तीन चार चम्मच जितना। और तेल गरम हो जाने के बाद यहाँ पर मैंने एक चम्मच जितना सरसों डाल दिया है। और हरी मिर्च मैंने यहाँ पर चार से पाँच लिया है काट कर, इसे भी डाल देती हूँ और थोड़ी देर के लिए इसे फ्राई कर लेती हूँ। तो ये इस, तो उसके बाद यहाँ पर दो टमाटर मैंने इसे काट कर रख लिया था, वो भी डाल देती हूँ। तो अब टमाटर को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ तेल के अंदर और इसे दो तीन मिनट के लिए ढककर छोड़ देती हूँ, ये जल्दी ही गल जाएगा। तो दो तीन मिनट बाद ढक्कन हटाकर देख लेती हूँ, टमाटर थोड़ी सी पक चुका है। तो अभी इसको अच्छी तरह से मैश कर लेती हूँ। और मैंने यहाँ पर आलू काट कर धो लिया था पहले से ही, वो भी डाल देती हूँ। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे ढक लेती हूँ और पाँच मिनट के लिए इसे अभी मैंने इसके अंदर कुछ भी नहीं डाला हुआ है, ना ही नमक भी नहीं डाला हुआ है। तो कुछ समय बाद इसे ढक्कन हटाकर देख लेती हूँ। तो ये थोड़ा सा पक चुका है। तो अभी इसके अंदर थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ और पकने के लिए और थोड़ी देर ढककर छोड़ देती हूँ। तो कुछ समय बाद आलू अच्छी तरह से गल चुका है। तो अब इसमें कटे हुए शिमला मिर्च भी डाल देती हूँ। आलू थोड़ी सी टाइम लगता है पकने के लिए, इसलिए मैंने पहले इसमें फ्राई अच्छी तरह से पका लिया और बाद में शिमला मिर्च तो जल्दी ही हो जाता है, पक जाता है, इसलिए मैं लास्ट में शिमला मिर्च डाल देती हूँ और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। और हल्दी थोड़ा सा, मिर्च थोड़ा सा और धनिया और ज़ीरा और कुछ भी मसाला इसमें नहीं डालना है मुझे। तो ये डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ और दो तीन मिनट के लिए ढककर छोड़ देती हूँ। तो दो तीन मिनट बाद ये देखिए मेरी AlooshimlamirchkiSukhisabji तैयार हो चुकी है। आपको अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अपना भी सेहत का ख्याल रखिए एवरीवन। तो बाय।